नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे जो भी हमारे बी ए थर्ड ईयर यानी कि बी ए तृतीय वर्ष के छात्र हैं जिनको इसी 2023 में पेपर देना है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। आप सभी को मालूम है कि बी ए तृतीय वर्ष यानी बी ए थर्ड ईयर अंतिम वर्ष वाले जो भी छात्र हैं उनके पर सब्जेक्ट के तीन पेपर होते हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हिंदी फर्स्ट पेपर के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है ध्यान से समझेंगे। लिखा है कि अवधी भाषा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ बताइए, ठीक है। और जो आपका आ, हिंदी के जो तीन पेपर होते हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तो जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसका जो नाम है, उसका नाम है जनपदीय भाषा साहित्य या फिर अवधी काव्य। जनपदीय भाषा साहित्य और अवधी काव्य, ये प्रथम प्रश्न पत्र का नाम है। ध्यान से सुनेंगे और सारे क्वेश्चन हम आपको बताएंगे और उसका उत्तर भी बताने का प्रयास करेंगे। लिखा है कि अवधी भाषा की प्रमुख प्रवृत्तियां, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर। लिखना है कि अवधी पूर्वी हिंदी की सबसे महत्वपूर्ण बोली है। जो अवधी है वो पूर्वी हिंदी की सबसे टॉप लेवल की यानी कि इम्पॉर्टेंट, ठीक है, लैंग्वेज है, सबसे महत्वपूर्ण बोली है। इस बोली का नाम अवधी, अवधी अवध शब्द के स्थानवाचक संबंध के आधार पर पड़ा। इस बोली को कौशली भी कहा जाता है। संतों ने इसे पूर्बिया के नाम से भी अभिहित या फिर पुकारा है। तो ध्यान रखेंगे, अवधी पूर्वी हिंदी की सबसे महत्वपूर्ण बोली है। इस बोली को कौशली के नाम से भी पुकारा गया है या फिर कहा जाता है कौशली, ठीक है। और जो पुराने संत थे उन्होंने इस, इसको पूर्बिया के नाम से भी संबोधित किया है या पुकारा है, याद रखेंगे अवधी भाषा को। तो ये है प्रमुख प्रवृत्तियाँ यानी कि प्रमुख विशेषताएं या फिर प्रमुख प्रवृत्तियाँ, दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है, प्रवृत्तियाँ कहिए या फिर विशेषताएं। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में आने के पूर्ण चांस है, तो ध्यान रखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि आधुनिक अवधी कविता की सांस्कृतिक चेतना पर प्रकाश डालिए। तो आधुनिक अवधी कविता की सांस्कृतिक चेतना अत्यंत ही प्रखर है। इस काल की प्रमुख कवि, ठीक है, इस काल के प्रमुख कवि पढ़ीश, वंशीधर शुक्ल, मृगेश, ठीक है, उन्मत्त, त्रिलोचन शास्त्री तथा आचार्य विश्वनाथ पाठक आदि हैं। ध्यान रखेंगे, आधुनिक अवधी कविता की सांस्कृतिक चेतना में आपको यही लिखना है कि आधुनिक अवधी कविता यानी कि आधुनिक जो ये आपका आधुनिक काव्य है, ठीक है, और जो आपका ये काल है आधुनिक, इसके जो प्रमुख कवि हैं जिनके नाम मैंने आपको बताए हैं यहाँ पर, ठीक है, पढ़ी वसींधर, ठीक है, वसी वंशीधर शुक्ल, मृगेश जी, ये सारे प्रमुख कवि हैं इस काल के। और ये ध्यान रखना है क्योंकि आपकी परीक्षा में आ सकता है कि अवधि काव्य के प्रमुख कवियों के नाम लिखिए, तो आपको इन्हीं का नाम लिख देना है। और लिखना यहाँ पर लिखा है कि इन कवियों ने अपनी कविताओं में अवध क्षेत्र की लोक संस्कृति की चित्रित किया है, यानी कि चित्रण और साथ साथ में उसका वर्णन भी किया है अपनी कविताओं में अवध के क्षेत्र में, यानी कि अवध की जो लोक संस्कृति है, कल्चर है, उनको अपनाया है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवधि के प्रमुख, ठीक है, प्रेमाख्यानक काव्य धारा के कवियों के नाम देखिए। प्रेमाख्यानक का मतलब ये हुआ जिनका मतलब कि वो अपनी रचनाओं में वो किसी न किसी प्रकार से प्रेम की रचना की गई हो, ठीक है। प्रेम यानी कि मान लीजिए कि आप किसी चीज़ को कर रहे हो तो लगाव के साथ कर रहे हैं, प्रेम के साथ कर रहे हैं, ठीक है, अच्छे ढंग से कर रहे हैं, तो प्रमुख प्रेमाख्यानक काव्य धारा के कवि लिखना है। जैसे कि याद आता है कि प्रमुख काव्य वो सॉरी ऋतकाल के कवि लिखिए, ठीक है, और आ जाता है कि आदिकाल के कवि लिखिए। उसी तरह समझिए कि प्रेमा, ठीक है, प्रेमाख्यानक काव्य धारा है, उसके कवि के आपको नाम लिखना है। तो यहाँ पर लिखा है कुतुबुन, जायसी, मंझन, उस्मान, शेख नबी, आलम, नूर मोहम्मद, कासिम शाह, हुसैन अली, शेख निसार, ईश्वरदास, कवि पहुकर, ठीक है, दुख, ठीक है, दुख हरन दास इत्यादि, मुरलीदास, ये प्रमुख कवि हैं, अवधि के प्रमुख प्रेमाख्यान का लेखक हैं, ठीक है, क्या है, प्रेमाख्यान लेखक हैं या फिर प्रेमाख्यान कवि हैं। तो ये आपको याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में आने के पूर्ण चांस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी उतना इंपॉर्टेंट है जितना ऊपर वाला था। लिखा है कि समकालीन अवधि कविता के प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। समकालीन अवधि कविता, जिन्होंने अवधि भाषा में कविता लिखी है, उन प्रमुख कवियों के नाम लिखना। तो यहाँ पर आपको कई सारे कवियों के नाम दिए गए हैं जिनकी आप, जिनको आप लोगों को याद रखना है, समकालीन अवधि कविता, ठीक है। तो इसमें त्रिलोचन शास्त्री जी भी हैं, ठीक है, और जो टॉप लेवल के हैं, मतलब कि जिनका आप लोगों का नाम हमेशा याद रहेगा, वो आप ध्यान दे दीजिएगा बस। जैसे कि ब्रजभूषण लाल जी हैं, केदारनाथ मिश्र जी हैं, ठीक है, रमाकांत श्रीवास्तव जी हैं, ठीक है, राम शरण सिंह है इत्यादि। आपको कम से कम पाँच से छः लिख देना है बस, ज़्यादा नहीं लिखना है, तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे अगर ये प्रश्न अति लघु उत्तरीय में आया तो।
लघु में आया तो आपको उतना ही लंबा लिखना पड़ेगा प्रश्न का उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पाठ्यक्रम में यानी बी ए थर्ड ईयर के फ़र्स्ट पेपर में शेख निसार की किस रचना का अंश संकलित है? शेख निसार से जुड़े कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएँगे, ध्यान रखेंगे, आपको काफ़ी प्रश्न इनसे जुड़े देखने को मिलेंगे, क्योंकि इनकी एक कृति है जिसका नाम है यूसुफ जुलेखा और शेख निसार कवि हैं और यूसुफ जुलेखा इनकी रचना है। इन से जुड़े करीब करीब आपकी परीक्षा में आठ से दस नंबर के प्रश्न आएँगे, ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर आपको लिखना है कि हमारे पाठ्यक्रम में शेख निसार की कृति या फिर रचना यूसुफ जुलेखा का अंश संकलित है। यूसुफ जुलेखा इनकी रचना है शेख निसार की, ठीक है। यह यूसुफ और जुलेखा की प्रेम कथा पर आधारित रचना है। यूसुफ अलग हैं, जुलेखा अलग हैं, दोनों के प्रेम के ऊपर इस रचना को रचा गया है, ठीक है। और इसमें इन्हीं दोनों के प्रेम का वर्णन है और लिखा है कि काव्य में बहरा, ठीक है, सॉरी, काव्य में बारहमासा वर्णन के माध्यम से नायिका जुलेखा की ब्रह स्थित, ठीक है, ब्रह मतलब कि उसके इमोशनल, ठीक है, इमोशनल स्थिति, ठीक है, स्थिति का वर्णन किया गया है, यानी बिछड़ने का, ठीक है, वर्णन किया गया। इसमें सुष्ठु, ठीक है, सुष्ठु अवधि भाषा का प्रयोग किया गया है। कवि ने वियोग श्रृंगार को प्रधानता दी है, ठीक है। वियोग का मतलब आप लोग समझते हैं, जब किसी से कोई बिछड़ता है तो वहाँ पर वियोग श्रृंगार का वर्णन होता है, फिर वियोग श्रृंगार वहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। टॉप लेवल का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता रखा है। जरूरी नहीं कि यही प्रश्न आएगा, लेकिन यूसुफ जुलेखा और शेख निसार ये दोनों जो इनका कवि है, सॉरी ये कवि है और इनकी रचना है, इनसे जुड़ा प्रश्न आपकी परीक्षा में करीब करीब पाँच से आठ नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे, ध्यान रखेंगे। Most important question. Next question भी इन्हीं पे जुड़ा है कि आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित यूसुफ जुलेखा के अंश का सार लिखिए। तो आप लोगों के समस्त यहाँ पर लिखा है उत्तर की शेख निसार कृत यूसुफ जुलेखा में बृहणी जुलेखा को बदलती हुई ऋतुएँ जो संयोगावस्था में सुखदायिनी हैं वही ऋतुएँ वियोगावस्था में उसे प्रदानित करती हैं, इसी का वर्णन इस अंश में किया गया है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूसुफ की चार, ठीक है, चारित्रिक विशेषताएँ बताइए। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसका भी उत्तर आपको ध्यान रखना है। इसका उत्तर लिखना है कि यूसुफ पितृभक्त, क्षमाशील, विनयशील, श्रेष्ठ, ठीक है, स्वप्न, ठीक है, विश्लेषक, उत्कृष्ट प्रेमी, कर्तव्य परायण, अच्छा पति, त्यागी एवं उदारवादी हृदय वाला व्यक्ति है। यानी कि ये सभी विशेषताएँ हैं यूसुफ के अंदर, उसके चरित्र में। विनयशील भी है, अच्छे हृदय वाला है, उदार हृदय वाला है, अच्छा पति भी है वो, ठीक है। और साथ साथ में उसके अंदर बहुत सारी विशेषताएँ, बहुत सारे अच्छे गुण शामिल हैं। वो उस प्रकार का व्यक्ति है। वह अपनी पत्नी के धर्म मार्ग में बाधक नहीं बनता। अगर पत्नी कोई भी वर्क करना चाह रही है, कुछ भी पॉसिबिलिटी वाला वर्क है, तो उसमें वो कभी बाधा नहीं डालता कि आप मत करिए, यहाँ पर मत जाइए। वो उसका हमेशा सपोर्ट करता है, यानी कि पूरी तरह वो सपोर्टिव है, अच्छा पति है उसका, ठीक है। जिससे सिद्ध है कि वह धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है, ठीक है। जिससे सिद्ध होता है कि वो धार्मिक व्यक्ति है, धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है। तो इस प्रकार आप यूसुफ के चरित्रिक जो विशेषताएं उसके अंदर अच्छे क्वालिटी हैं, अच्छे जो कैरेक्टर जो प्ले कर रहा है वो उसके अंदर जितने शामिल चीज़ें हैं, जो एलिमेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं जो कि आपने यहाँ पर जाना, ठीक है, कि क्षमाशील, विनयशील, ये सभी एक प्रकार से एलिमेंट्स हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि टॉप लेवल का है, परीक्षा में आपके आ सकता है कि जुलेखा की चारित्रिक विशेषताएं। तो उत्तर लिखना कि जुलेखा एक निष्ठ प्रेमिका, अपूर्व सुंदरी, आदर्श पत्नी, संघर्षशील एवं कूटनीतिक स्त्री है। यानी कि ये सभी विशेषताएं हैं जुलेखा के अंदर। वो एक एक निष्ठ प्रेमिका भी है, वो अपूर्व सुंदरी यानी कि काफ़ी ज़्यादा वो काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल एवं प्रीटी गर्ल है, सॉरी ओमेन है, क्योंकि वो अब तो उसके साथ शादी हुई है तो उसका मान लो वो ओमेन हो गई, ठीक है, स्त्री हो गई। वो आदर्श पत्नी भी है, ठीक है, वाइफ भी है, और संघर्षशील यानी कि स्ट्रगल, वो स्ट्रगल स्ट्रगलर है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वो संघर्ष करती है अपने जीवन में, वो चाहे किसी चीज़ को भी लेकर हो। कूटनीतिक स्त्री यानी कि काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर विद्यमान है। और अपना लक्ष्य पाने के लिए उसने यूसुफ पर झूठा आरोप तक लगाया, किंतु अंत, ठीक है, अंत तो गत्वा उसे संसार से विरक्त हो जाती है और वह धर्म साधना में लीन हो जाती है। अपने पति के पार्थिव शरीर पर प्राण त्याग कर एक आदर्श पत्नी की भूमिका निभाती है। तो ये उसके प्रमुख विशेषताएं, उसके कैरेक्टर की प्रमुख हाईलाइट पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेख निसार का वास्तविक क्या नाम था? तो ध्यान देने वाली बात है, जो शेख निसार अवधि के प्रेमाख्यानक काव्य धारा के प्रमुख कवि थे, ये निसार वस्तुता कवि का उपनाम था। क्या था? निसार इनका उपनाम था। इनका वास्तविक नाम जो था वो था गुलाम अशरफ। याद रखेंगे, इनका जो वास्तविक नाम था वो था गुलाम अशरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के अंतर्गत है कि यूसुफ जुलेखा खंड काव्य में कितने प्रमुख पात्र हैं। ये टॉप लेवल का, इसको आपको ध्यान रखना है कि यूसुफ जुलेखा जो, ठीक है, खंड काव्य है जो कि शेख निसार द्वारा रचित है, ठीक है। तो इसमें जो पात्रों की संख्या यानी कि कौन-कौन से लोग हैं इसमें, कौन-कौन से लोग, जैसे कि मूवी होती है तो उसमें कुछ हीरो होते हैं, ठीक है, और हीरोइन होती हैं, विलन होते हैं, उसके फादर होते हैं, उसके मदर होते हैं, बहुत सारे करेक्टर होते हैं। उसी तरह एक जो खंड काव्य है यूसुफ जुलेखा, इसमें कौन-कौन से पात्र हैं, तो पहला तो यूसुफ है, दूसरे जुलेखा है और तीसरा याकूब है, ठीक है। ये तीन ही पात्र प्रमुख हैं इसमें, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पढ़ीस ध्यान दीजिएगा, बहुत ही पॉपुलर और टॉप लेवल के कवि हैं, इनसे जुड़े कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, तो ध्यान रखेंगे। पढ़ीस का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो ध्यान रखेंगे आधुनिक अवधी कविता के शिरोरत्न बलभद्र प्रसाद दीक्षित पढ़ीस का जन्म सीतापुर जिले के अंबरपुर गांव में सन अठारह सौ अट्ठानबे में हुआ था। यह उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। ध्यान रखेंगे पढ़ीस जो है इनकी उपाधि है या फिर आप लोग कह सकते हैं उपनाम है, और इनका जो पूरा नाम है वो शिरोरत्न बलभद्र प्रसाद दीक्षित है, याद रखेंगे, ठीक है। और इनका जन्म अठारह सौ अट्ठानबे में उत्तर प्रदेश के राज्य में ही सीतापुर जिले के अंबरपुर गांव में हुआ था, ठीक है। और इनकी जो डेथ है यानी कि मृत्यु है, देहवासन है, वो कब और कहाँ पर किस कारण हुआ था? तो ध्यान देने वाली बात है कि गवई उपचार से इन्हें टिटनेस हो गया, यानी कि टिटनेस की समस्या हो गई। आप लोग समझ होंगे कि इंजेक्शन यानी कि कोई लोहा लग जाता तो बोलते नहीं टिटनेस हो गया, ठीक है। तो टिटनेस वाला इंजेक्शन लगवाया तो वही समस्या इनको हो गई थी, तो इस वजह से इनकी देहवासन हुआ है। और देहवासन इनका लखनऊ के बल बलराम हॉस्पिटल है, वहाँ पर भर्ती थे और 14 जुलाई सन 1942 को इनका डेथ यानी कि देहवासन हो गया था, मृत्यु हो गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि पढ़ीस की काव्य भाषा कैसी थी। टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी परीक्षा में आने के पूर्ण चांस है कि पढ़ीस की काव्य भाषा उतनी उत्कृष्ट कोटि की थी जितनी किसी महान कवि की हो सकती है, यानी कि उतनी ही इनकी भी अच्छी काव्य भाषा था भाषा थी जितनी अन्य कवि की मानी जाती है और अन्य कवि की हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा, उतनी ही इनकी भी थी महान कवि की, ठीक है। शब्दों में वैसा ही माधुर्य, वैसा ही परख देखने को मिलती थी जितना अन्य कवियों में, अन्य कवियों के काव्य भाषा में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि इनके जो प्लस पॉइंट है इनको जरूर ध्यान रखना है। और ये अवधि को खड़ी बोली के समकक्ष पहुंचाया। इन्होंने जो अवधि भाषा थी इसको खड़ी बोली के सिमिलर यानी कि उसके समकक्ष, उसके स, ए, मतलब कि एक जैसा, मतलब कि अन्य जैसे खड़ी बोली ए, जो है, ठीक है, उसी के सिमिलर यानी कि उसी के जैसा इन्होंने उसको पहुंचाया है। किस भाषा को? अवधि को, ठीक है। अवधि साहित्य में इनका योगदान आ, ठीक है, अभी स्मरणीय है, यानी कि बहुत अच्छा है, बहुत उच्च लेवल का है, उच्च लेवल का है। इनका अलंकार सौंदर्य अद्वितीय है, ठीक है। कवि ने अवधि भाषा का विधिवत संस्कार कर उसके पारिमार्जन में कोई कसर नहीं छोड़ी, यानी कि जितना भी हो सकता था इन्होंने काव्य भाषा में अपना योगदान दिया और काफ़ी इनका जो नाम है वो उच्च स्तर तक आया और जो कि आप लोग देख ही रहे हैं, आपके सिलेबस में है तो आप लोग समझ ही सकते हैं कितना आ, इनका योगदान रहा है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पढ़ेश की सांस्कृतिक चेतना, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन काव्य भाषा जरूर याद रखेंगे, आपकी परीक्षा में फंसने के पूरे चांस हैं। तो आज की इस वीडियो में करीब करीब मैंने 14 क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि यूसुफ, जुलेखा, शेख निसार और आपके पढ़ीस जी से जुड़े थे, और साथ साथ में एक जो आपके अवधि काव्य के प्रमुख ठीक है, कवि थे, प्रवृत्तियाँ थी, ये सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं जो कि आपकी परीक्षा में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप ये इतने ही क्वेश्चन उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपको धीरे धीरे आप लोग तैयार करेंगे तो आपको काफ़ी आगे हेल्प मिल जाएगी। पंद्रह से बीस नंबर इसी वीडियो से आप लोगों की परीक्षा में क्वेश्चन आएंगे और आप लोगों के लिए जल्द हम और भी कोई क्लासेज लेकर आएंगे, महासंग्राम भी वीडियो लेकर आएंगे, जिससे आप लोगों को काफ़ी सफलता मिलेगी आपकी परीक्षा में। अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में ज़रूर पूछें, कमेंट में, ठीक है। और मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।